हाय दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा class 11th Traimasik का Syllabus। अभी त्रैमासिक होने वाली है आपकी सितंबर में, तो उसका Syllabus MP Board द्वारा रिलीज़ कर दिया गया है। तो ये यहाँ पे देखिए हिंदी में इकाई एक में पहले कॉलम में देखिए आप आरोह गद्य खंड में प्रेमचंद्र नमक का दारोगा आएगा। और दूसरे कॉलम में से देखिए ये फर्स्ट में टू नंबर दिया है कृष्ण सोबती मियाँ नसीरुद्दीन, ये भी आपका आरोह गद्य खंड में से ही है। और थर्ड चैप्टर ये सत्यजीत राय अबू के साथ ढाई साल, ये थर्ड चैप्टर आरोह गद्य खंड में से, आरोह पुस्तक में से। आपका फोर्थ चैप्टर आरोह गद्य खंड में ये थर्ड कॉलम में दिया है बाल मुकुंद गुप्त विदाई संभाषण शेखर जोशी गलता लोहा। अब यहाँ पे देखिए फर्स्ट कॉलम में आ जाइए फिर से आप काव्यखंड, काव्यखंड फर्स्ट चैप्टर आएगा आपका कबीर। फिर दूसरे, दूसरे कॉलम में काव्यखंड में देखिए आप सेकेंड चैप्टर आएगा मीरा और थर्ड चैप्टर आएगा राम नरेश त्रिपाठी काव्यखंड में से। अब फोर्थ कॉलम में देखिए आप काव्यखंड सुमित्रानंद पंत वे आंखें, उसका पाठ है सुमित्रानंद पंत जी का वे आंखें। और भवानी प्रसाद मिश्र जी का पाठ है घर की याद, ये काव्यखंड में से आएगा आपका। और यहाँ पे देखिए अब फिर से फर्स्ट कॉलम में आ जाइए अभिव्यक्ति और माध्यम, आपका यहाँ पे अभिव्यक्ति और माध्यम पुस्तक में से जनसंचार माध्यम आएगा। और यहाँ पे वि-, वितान दिया है सेकेंड कॉलम में भारतीय गायिकाओं में बेजोड़ लता मंगेशकर, कुमार गंधर्व। और अभिव्यक्ति माध्यम में से आपका सेकेंड चैप्टर पत्रकारिता के विविध आयाम, फर्स्ट चैप्टर बता दिया मैंने अभिव्यक्ति माध्यम, और सेकंड चैप्टर भी आएगा। और यहाँ पे फिर देखिए वितान में से आपका थर्ड कॉलम में देखिए आप वितान में राजस्थान की रजत बूंदे अनुपम मिश्र। और अभिव्यक्ति और माध्यम में से आपका थर्ड चैप्टर आएगा, मतलब अभिव्यक्ति माध्यम में से फर्स्ट सेकंड और थर्ड तीनों चैप्टर आएंगे। तो यहाँ पे डायरी लिखने की कला देखिए ये आएगा थर्ड चैप्टर। अब व्याकरण में देख लीजिए आप शब्द शक्ति और शब्द गुण, और इसके ऊपर दिया है फ-, फर्स्ट कॉलम में साहित्य का विकास एवं आधुनिक काल की प्रवृत्तियाँ, आपने टेंथ में पढ़ रखी है वो आएगा आपका। और भाषा है उसके प्रकार, छंद, परिचय और प्रकार व्याकरण में है ये सब ग्रामर में, हिंदी ग्रामर। यहाँ पे व्याकरण में आपका काव्य की परिभाषा है, भेद आएंगे काव्य के, अपठित गद्यांश और पद्यांश आएगा। तो ये मैंने हिंदी का बता दिया आपको। और एक बार और शॉर्ट्स में देख लीजिए आप, शॉर्ट में फर्स्ट चैप्टर आएगा आर ओ, आर ओ से first second third fourth fifth आरोह गद्य खंड में से। और काव्य खंड में से first second third fourth fifth आएगा। मतलब आपका गद्य खंड और पद्य खंड में से पाँच पाँच चैप्टर, चैप्टर आएंगे और अभिव्यक्ति माध्यम में से तीन चैप्टर आएंगे।
और यहाँ पे वितान में से आपके फर्स्ट और सेकंड आएगा। और आपका यहाँ पे साहित्य का विकास एवं आधुनिक काल की प्रवृत्तियाँ आएगी साहित्य में, और व्याकरण में शब्द शक्ति और शब्द गुण और भाषा उसके प्रकार, छंद परिचय प्रकार, ये सब व्याकरण में है। तो ये सब आएगा हिंदी में आपका, त्रैमासिक में आएगा। एग्ज़ाम होने वाली है आपकी सितंबर के लास्ट में, तो आप तैयारी करना शुरू कर दीजिए। और इस वीडियो में आ, मैं आपको पूरे सब्जेक्ट, सारे सब्जेक्ट के बताऊंगा Syllabus. तो देखिए आप अंग्रेजी का देखिए, यहाँ पे आपका ग्रामर रिवीजन आएगा। आपने ग्रामर रिवीजन कर रखा होगा तो ये ग्रामर रिवीजन आएगा आपका त्रैमासिक में। और हॉर्नबिल टेक्स्ट बुक में से आपका आएगा, यहाँ पे फर्स्ट कॉलम में देखिए लेसन वन आएगा, लेसन टू, लेसन थ्री आएगा और यहाँ से आपका लेसन फोर भी आएगा। अब आप स्नैपशॉट्स में से देख लीजिए, आपकी दूसरी पुस्तक स्नैपशॉट्स है तो उसमें से lesson one, lesson two, the address और लेसन थ्री, ये तीनों कॉलम में अलग अलग दिए हैं। तो यहाँ पे स्नैपशॉट्स में से आपके थ्री चैप्टर आएंगे, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। और यहाँ पे आपका पोएट्री दिया है सेकंड कॉलम में, देखिए यहाँ पे स्नैपशॉट्स के ऊपर poetry, a photograph the laburnum top, और ये poetry second the voice of the rain laburnum top. तो ये यहाँ पे दिया है। पोएट्री बता दी मैंने आपको, पोएट्री भी आएगी त्रैमासिक एग्जाम में आपके। और आप देखिए अब ग्रामर, ग्रामर में आपका आर्टिकल्स आएंगे, डिटर्मिनेशन आएगी, डिटर्मिनेशन और प्रीपोजिशंस आएगी। अब यहाँ पे देखिए आप रीडिंग सेक्शन में आएगा नोट मेकिंग इंग्लिश में, यहाँ पे फर्स्ट कॉलम में देखिए आप रीडिंग सेक्शन में नोट मेकिंग, और सेकंड कॉलम में आ जाइए आप राइटिंग सेक्शन में पोस्टर मेकिंग, फॉर्मल लेटर आएगा। और फिर थर्ड कॉलम में राइटिंग सेक्शन में आप देखिए एडवर्टाइजमेंट, इनविटेशन आएगा। ये मैंने इंग्लिश का बता दिया आपको, अंग्रेजी का। अब नीचे आ जाइए संस्कृत में। संस्कृत में जो आएगा कौन कौन से पाठ आएंगे त्रैमासिक में, ये देख लीजिए आप। प्रथम पाठ आएगा और यहाँ पे सेकंड कॉलम में देखिए आप द्वितीय पाठ, तृतीय पाठ, चतुर्थ पाठ, पंचम पाठ। मतलब आपका संस्कृत में first, second, third, fourth, fifth, पांच चैप्टर आएंगे। और यहाँ पे संस्कृत साहित्य परिचय आएगा में प्रथम अध्याय संस्कृत भाषा उद्भव एवं विकास आएगा। यहाँ पे आपका साहित्य में संस्कृत साहित्य परिचय द्वितीय अध्याय, वैदिक साहित्य तृतीय अध्याय रामायण। और यहाँ पे साहित्य परिचय चतुर्थ अध्याय में आपका महाकाव्य पंचम अध्याय ऐतिहासिक महाकाव्य समास यह आएगा आपका। और व्याकरण में संधि प्रत्यय और कारक आएंगे आपके शब्द रूपाणी, धातु रूपाणी, कारक प्रयोग है। आप अब गणित में देखिए, आपने नाइन्थ टेंथ में पढ़ रखा है ब्रिज कोर्स, ब्रिज कोर्स, तो ये ब्रिज कोर्स आएगा आपका। वास्तविक संख्या, बहुपद, दो चर वाले रैखिक समीकरण, द्विघात समीकरण, त्रिभुज समांतर श्रेणी, त्रिकोणमिति, निर्देशांक ज्यामिति, सांख्यिकी और प्रायिकता, पिछली कक्षा से संबंधित पुनरावृत्ति। आपका अब जो 11th में बुक है मैथ्स की, उसमें से आएगा आपका अध्याय 1 समुच्चय, अध्याय 2 संबंध फलन, अध्याय 3 त्रिकोणमिति फलन, अध्याय 5 आएगा आपका सम्मिश्र संख्या और द्विघात द्विघातीय समीकरण, यह आपका आएगा त्रैमासिक में। अध्याय 6 आएगा आपका रैखिक असमिकाएं, अध्याय 7 क्रमचय और संचय, अध्याय 8 द्विपद प्रमेय, अध्याय 9 अनुक्रम तथा श्रेणी, अध्याय 10 सरल रेखाएं। तो ये आपको आएंगे सितंबर में होने वाली त्रैमासिक एग्जाम में। अब जीव विज्ञान में देखिए आप, वर्गीकरण पद्धति, पादप जंतु वर्गीकरण, पादप जंतु ऊतक व प्रकार, कोशिका, फर्स्ट कॉलम में बता रहा हूँ मैं, कोशिका प्रकार व संरचना, विभाजन, पादप पोषण, वृद्धि, प्रकाश संश्लेषण, श्वसन क्रियाविधि, श्वासोच्छ्वास, पाचन तंत्र, आहार नाल की संरचना, रक्त व हृदय, मानव हड्डियाँ, मानव मस्तिष्क, नेत्र, कान, अंतःस्रावी ग्रंथियाँ व हार्मोन। अध्याय 1 आएगा आपका जीव विज्ञान में, अध्याय 2, अध्याय 3, अध्याय 4, अध्याय 5, अध्याय 6, अध्याय 8, अध्याय, अध्याय 8 तक आएगा आपका त्रैमासिक में जीव विज्ञान में। अब भौतिक शास्त्र में देख लीजिए आप, अध्याय 1 से लगा के अध्याय 6 तक आएगा भौतिक शास्त्र में, टिक लगा लीजिए त्रैमासिक में अध्याय। ब्रिज कोर्स भी आएगा आपका। और रसायन विज्ञान में ब्रिज कोर्स के साथ 1 से लगा के 9 तक आएंगे चैप्टर आपको। 1 2 3 4 या आप देखिए यहाँ पे अध्याय एक आएगा, अध्याय दो और यहाँ पे अध्याय तीन, अध्याय चौदह भी दिया है और अध्याय चार दिया है यहाँ पे, अध्याय आठ और अध्याय नौ। ये इतने चैप्टर आएंगे, मतलब फर्स्ट, सेकेंड और फोर्टीन और third chapter, fourth chapter, eighth और नाइन्थ चैप्टर, इतना आएगा आपका त्रैमासिक में। अब यहाँ पे लेखा शास्त्र में देख लीजिए आप, अध्याय एक, अध्याय दो, अध्याय तीन, अध्याय चार, अध्याय पाँच, मतलब लेखा शास्त्र में आपका आएगा अध्याय एक से लगाकर पाँच तक। तो आप ये लगा लीजिए, त्रैमासिक में आएगा ये। और व्यवसाय अध्ययन में आपका इकाई एक, इकाई दो, इकाई तीन, इकाई चार आएंगे।